हेलो एवरीवन, मेरा नाम है doctor धारा और आज हम बात करेंगे वजन कम करने के लिए dietchart के बारे में, जिसमें दिन में सात बार आपको खाना खाना है, जिसके अंदर पर्याप्त मात्रा में विटामिन्स, प्रोटीन और न्यूट्रिएंट मिल जाएंगे, फिर भी आपका वजन कम होगा। भूखा रहने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। वजन कम करने के लिए आपको कम कैलोरी वाला भोजन लेना होगा। लेडीज़ को दिन में 1200 कैलोरी रोज़ की लेनी है, जेंट्स को दिन में 1500 कैलोरी रोज़ की लेनी है। तो सबसे पहले मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अर्ली मॉर्निंग उठते ही आपको लेना है ककड़ी का पानी, जिसके अंदर 3.4 कैलोरीज आपको मिलेगी। वन फोर्थ कटी हुई छिलके वाली ककड़ी को मिक्सर में ग्राइंड कर लीजिए, उसमें पानी डालना है और उसको छानकर सुबह आप ले सकते हैं, जो आपकी बॉडी को डिटॉक्स करता है। उसके अलावा आप ले सकते हैं आंवले का जूस, जो हेयर फॉल के लिए भी ज़्यादा अच्छा रहेगा, जिसमें आपको 20 कैलोरीज मिलेगी। हाफ कप कटे हुए आंवला और हाफ कप पानी को मिक्सर में क्रश करके जूस बनाना है, जो छानकर पीना है। आंवला में विटामिन सी की मात्रा ज़्यादा होती है, जो बॉडी को डिटॉक्स करने में हेल्प करता है। तीसरा ऑप्शन है ग्रीन टी, जिसमें 2.5 कैलोरीज मिलेगी। दो कप पानी गर्म करके उसमें ग्रीन टी डालनी है, जिसको छान कर ले सकते हैं। याद रखिए, जितनी चीज़ें बताई गई है उससे ज़्यादा आप कोई भी चीज़ नहीं डालोगे, नहीं तो कैलोरी की मात्रा बढ़ जाएगी। जैसे कि ग्रीन टी में आप शहद या शुगर नहीं डाल सकते। ये थे उठते ही लेने वाले तीन अलग-अलग प्रकार के ऑप्शन। अभी बात करते हैं नाश्ते के बारे में। नाश्ते में आप ले सकते हैं 40 ग्राम ओट्स, जिसको 300 हंड्रेड एम एल स्किम्ड मिल्क के साथ ले सकते हैं, जो आपको 255 कैलोरीज देगा। उसके अलावा आप ले सकते हैं बेसन चिल्ला, जिसे वेजिटेबल आमलेट या पुडला भी बोलते हैं, जिससे आपको 60.6 कैलोरीज मिलेगी। ये रेसिपी 10 सर्विंग की है, आपको सिर्फ वन सर्विंग लेना है। एक कप बेसन में नमक, एक छोटा कांदा, एक छोटा गाजर, 10 ग्राम कैप्सिकम, लाल मिर्ची और पानी डालकर बैटर बनाना है और उसका चिल्ला बनाना है। चिल्ला बनाने के लिए ओलिव ऑयल का यूज़ करना है। ओलिव ऑयल की मात्रा वन टेंथ चम्मच से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। नाश्ते में आप ड्राई फ्रूट भी ले सकते हैं, जिसकी मात्रा 10 ग्राम से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। सिर्फ चार अखरोट या 27 पिस्ता या 77 पाइन नट्स, तेरह बादाम, 10 काजू, तीन ब्राज़ील नट्स में 100 कैलोरीज होती है। अगर आप मॉर्निंग में सीड्स ले रहे हैं तो वो भी 10 ग्राम से ज़्यादा मत ले। 10 ग्राम चिया सीड्स में 49 कैलोरीज, 10 ग्राम फ्लेक्स सीड्स में 53.4 कैलोरीज, 10 ग्राम हेम्प सीड्स में 55.6 कैलोरीज, 10 ग्राम पम्पकिन सीड्स में 44.6 कैलोरीज, 10 ग्राम सीसम सीड्स में 57.3 कैलोरीज और 10 ग्राम सनफ्लावर सीड्स में 58.2 कैलोरीज होती है। अगर आप नाश्ते के साथ चाय ले रहे हैं तो ब्लैक टी एक कप बिना शक्कर बिना दूध के ले सकते हैं। ब्लैक कॉफ़ी एक कप बिना शुगर ले सकते हैं। बिना फैट का स्किम्ड मिल्क 100 ml ले सकते हैं, जिसमें 35 कैलोरीज होती है। 100 ग्राम अंकुर वाले मूंग भी नाश्ते में ले सकते हैं, जिसमें 30 कैलोरीज होती है। दो बड़े बॉइल्ड एग अंडों को उबाल के ले सकते हैं नाश्ते में, जिसके अंदर 156 कैलोरीज होती है। ये थे हमारे प्री ब्रेकफास्ट और ब्रेकफास्ट के ऑप्शंस, जिसमें आपको मैक्सिमम प्री ब्रेकफास्ट में 20 कैलोरीज और ब्रेकफास्ट में मैक्सिमम 255 कैलोरी तक ले सकते हैं। प्री लंच में आप सलाद ले सकते हैं। 100 ग्राम टमाटर में 18 कैलोरीज, 61 ग्राम मीडियम गाजर में 25 कैलोरीज, 75 ग्राम कैबेज में 17 calories, 100 gram red bell pepper में लाल कैप्सिकम में 31 कैलोरीज, 91 ग्राम ब्रोकली में 31 कैलोरीज, 100 ग्राम पंपकिन यानी कंद में 20 कैलोरीज होती है। 56 ग्राम मशरूम में वन फोर्थ छोटा सा प्याज और one fourth tablespoon olive oil डालकर उसे भूनना है, जिसमें 49.9 कैलोरी मिलेगी। 40 ग्राम लो फैट पनीर में 103.15 कैलोरीज एनर्जी होती है। ये सलाद में कैलोरी की मात्रा कम और फाइबर की मात्रा ज़्यादा होती है, जो आप लंच और डिनर से पहले लें। अपनी पसंद के अनुसार ऑप्शन चूज़ कीजिए। प्री लंच और प्री डिनर में मैक्सिमम 103.15 कैलोरीज होगी। लंच में आपको लेना है तूर दाल, कैलोरीज 194.3। 100 ग्राम तुअर दाल को कुकर में बॉईल करना है, जिसको एक टेबलस्पून ऑलिव ऑयल में जीरा, एक मिर्ची, अदरक, लहसुन, 75 ग्राम टमाटर और एक चम्मच लेमन जूस डालकर बनाना है।
सब्जी में आप ले सकते हैं फूलगोभी, गाजर, मटर की सब्जी जिसमें 58 कैलोरीज होगी। सब्जी बनाने के लिए एक छोटी फूलगोभी फाइव सिक्स डायामीटर की मीडियम साइज़ की, जिसको पॉइंट थर्टीन की मात्रा में लेनी है। उसके साथ point thirteen tablespoon olive oil, point thirteen cup frozen मटर, पॉइंट थर्टीन छोटा प्याज, पॉइंट थर्टीन मीडियम टमाटर, पॉइंट ज़ीरो सिक्स कप गाजर, पॉइंट थर्टीन टेबलस्पून जीरा, मिर्ची, हल्दी, नमक और मसाले डाल के ये सब्ज़ी बनानी है। ये सब्ज़ी आठ सर्विंग की है, जिसमें से सिर्फ आपको वन सर्विंग लेना है। लौकी की सब्ज़ी 239 ग्राम, जिसमें 69 कैलोरीज मिलेगी। 155 ग्राम लौकी, 24 ग्राम प्याज, आधे से भी कम मीडियम टमाटर, 0.72 ग्राम अदरक लहसुन की पेस्ट, 0.22 ग्राम जीरा, चिल्ली पाउडर, हल्दी, गरम मसाला और 0.44 टेबलस्पून ऑलिव ऑयल और नमक डाल के सब्जी बनानी है। बीन्स की सब्जी में भी कम कैलोरी होती है। ये रेसिपी दो सर्विंग की है, आपको सिर्फ वन सर्विंग की भाजी लेनी है। हाफ कप फ्रेंच बीन्स, एक चम्मच ऑलिव ऑयल, जीरा, एक चम्मच उड़द दाल, एक चम्मच मिर्ची पाउडर, वन फोर्थ टेबलस्पून राई के दाने और नमक डाल के सब्जी बनानी है, जिसमें 164.8 कैलोरीज होती है। बैंगन की सब्जी 102 ग्राम, जिसमें 142 कैलोरीज होती है। बैंगन की सब्जी बनाने के लिए 2.48 ग्राम वेजिटेबल ऑयल, 51 ग्राम बैंगन, जीरा, मेथी दाना, तिल के दाने, अदरक, लहसुन, 20 ग्राम पीली प्याज, हरी मिर्ची, 5.68 ग्राम टमाटर की प्यूरी, मिर्ची का पाउडर, धनिया, हल्दी, नमक, 10 ग्राम नारियल का दूध, हरा धनिया डालकर सब्जी बनानी है। भिंडी की सब्जी में 49.5 कैलोरीज होती है, जिसको बनाने के लिए 125 ग्राम भिंडी, 0.13 टेबलस्पून ऑलिव ऑयल, मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक, राई का यूज़ कर सकते हैं। ये रेसिपी एट सर्विंग की है, जिसमें से आपको वन सर्विंग खाना है। 120 ग्राम पालक की सब्जी में 84 कैलोरीज होती है, जिसे बनाने के लिए एक चम्मच लहसुन, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 0.4 टेबलस्पून अदरक, 120 ग्राम पालक, हाफ़ कप कटी हुई प्याज, दो कप कटे हुए टमाटर यूज़ करने हैं। उसके अलावा आप ले सकते हैं फूल गोभी की सब्ज़ी 1.5 कप फूल गोभी 0.25 टेबलस्पून कैनोला ऑयल 0.25 टेबलस्पून राई, हल्दी पाउडर, हरी या लाल मिर्ची 0.25 टेबलस्पून नमक यूज़ करके सब्ज़ी बनानी है। ये रेसिपी चार सर्विंग की है, जिसमें से सिर्फ़ आपको वन सर्विंग यूज़ करना है, जिसमें 76.1 कैलोरीज मिलेगी। 50 ग्राम पके हुए ब्राउन राइस, जिसमें 55 कैलोरीज होती है। एक मल्टीग्रेन चपाती खानी है। मल्टीग्रेन चपाती बनाने के लिए दो किलो गेहूँ, सोयाबीन 50 ग्राम, रागी 50 ग्राम, ओट्स 100 ग्राम, मकई 100 ग्राम, चने की दाल 100 ग्राम मिलाकर एक आटा पिसवाना है जो एकदम बारीक ना हो। यह आटे में से 30 ग्राम की एक चपाती बनानी है जिसमें ऑयल बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। ये चपाती में से आपको 109 कैलोरीज मिलेगी। 100 ml छाछ में 41 कैलोरीज होती है। ये छाछ आपको 40 ग्राम दही से बनानी है, जिसमें आप धनिया और नमक डाल सकते हैं। जो लोग नॉनवेज खाना पसंद करते हैं, वो लीन चिकन या बिना हड्डी, बिना चमड़ी का 100 ग्राम रोस्ट चिकन ब्रेस्ट ले सकते हैं, जिसमें 110 कैलोरीज होती है। उसके अलावा 100 ग्राम पकी हुई सालमन फ़िश, जिसमें 146 कैलोरीज होती है। 100 ग्राम बिना ऑयल ग्रिल की हुई टूना मछली में 153 कैलोरीज होती है। ये थे आपके लंच और डिनर के ऑप्शन, जिसमें से आपको लंच में 400 से 500 कैलोरी तक के ऑप्शन चूज़ करने हैं। उसी तरह डिनर में 300 से 400 कैलोरी तक की चीज़ें ले सकते हैं। डिनर सोने से दो घंटे पहले लेना है। बताई गई चीज़ों के अलावा चीज़ें डालने से कैलोरी की मात्रा बढ़ जाएगी, ये बात को ध्यान रखना है। अब बात करते हैं शाम के नाश्ते की। 100 ग्राम तरबूज, जिसमें 30 कैलोरीज होती है। 69 ग्राम कीवी, जिसमें 42.1 कैलोरीज होती है। 100 ग्राम ग्रेपफ्रूट, जिसे चकोतरा बोलते हैं, उसमें 43 कैलोरीज होती है। 100 ग्राम संतरे में 51 कैलोरीज होती है। 100 ग्राम मीडियम साइज़ के सेब में 52 कैलोरीज होती है। 100 ग्राम अमरूद में 68 कैलोरीज, 100 ग्राम स्ट्रॉबेरी में 32 कैलोरीज, 100 ग्राम ब्लूबेरी में 57 कैलोरीज। एक serving hard white boiled egg में 17 calories, 100 gram low fat yogurt में 63 कैलोरीज, 100 ग्राम बिना मलाई के नारियल के पानी में 19 कैलोरीज, 100 ग्राम पीच आड़ू में 39 कैलोरीज, 100 ग्राम प्लम बेर में 46 कैलोरीज होती है। ये थे आपकी नाश्ते के हेल्दी ऑप्शंस जिसमें मैक्सिमम आपको 68 कैलोरीज मिलेगी। अगर आप ये dietchart फॉलो करते हैं तो 100 परसेंटेज थर्टी डेज़ में आठ के जी तक वज़न कम कर सकते हैं। अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए और प्लीज़ शेयर कीजिए। Thank you, bye bye.